Number एक, एकलव्य, अर्जुन का सबसे पहला शत्रु और प्रतिद्वंद्वी। हम सभी ने महाभारत में एकलव्य का नाम तो सुना ही होगा, जो एक बहुत बड़े धनुर्धर थे। इतने बड़े धनुर्धर की उनकी धनुर्विद्या से द्रोणाचार्य भी भयभीत हो गए थे। द्रोणाचार्य को एकलव्य के धनुर्कौशल को देखकर अपना वचन जो उन्होंने अर्जुन को दिया था और हस्तिनापुर की रक्षा का भय सताने लगा था। किंतु शायद हम में से बहुत कम लोग ये बात जानते होंगे कि कर्ण की ही तरह एकलव्य श्री कृष्णा के चचेरे भाई थे। जी हाँ दोस्तों, हमें तो ये पता ही होगा कि कर्ण की माता का नाम कुंती था, जिन्होंने कर्ण को जन्म दिया था, किंतु लोभ लाज की निंदा से बचने के लिए कर्ण को नदी में बहा दिया था। इसी तरीके से एकलव्य का जन्म हुआ था। हमें श्री कृष्ण के पिता का नाम तो मालूम ही होगा, जो वासुदेव थे, जिनकी बहन कुंती थी, लेकिन हम में से कितने लोगों को उनके भाई के बारे में पता है? जी हाँ दोस्तों, एकलव्य के पिता, कर्ण की माता और श्री कृष्ण के पिता तीनों भाई बहन थे। एकलव्य के पिता ने एक संत के कहने पर एकलव्य को त्याग दिया था और उसे वनों में छोड़ दिया था, जहां एकलव्य निषाद जाति के सेनापति हिरण्यधेनु को मिले थे, जिन्होंने उसे गोद लिया, उसका पालन पोषण किया और अपने साथ रखा। इसका मतलब यही है कि एकलव्य भी एक क्षत्रिय ही थे, इसलिए उनकी धनुर्विद्या बहुत ही अच्छी थी। कर्ण और एकलव्य में केवल यही एक बात समान नहीं है कि दोनों को छोटी उम्र में ही त्याग दिया गया था, दोनों ही बहुत बड़े धनुर्धर भी थे। एक तरह से एकलव्य भी अर्जुन के प्रतिद्वंदी ही थे, किंतु एकलव्य ने कभी भी अर्जुन को अपना प्रतिद्वंदी नहीं माना। एकलव्य बस गुरु द्रोण से शिक्षा प्राप्त करना चाहते थे। पूरे हस्तिनापुरा और समस्त भारतवर्ष में गुरु द्रोण बहुत ज्यादा विख्यात थे, क्योंकि उन्होंने गुरु परशुराम से धनुर्वेद की शिक्षा ली थी, इसलिए एकलव्य भी उनसे धनुर्वेद की विद्या प्राप्त करना चाहते थे। अर्जुन और एकलव्य में यह बात समान है कि दोनों ही गुरु द्रोण को अपना सर्वप्रिय गुरु मानते थे। दोनों ही धनुर्विद्या गुरु द्रोण से ही सीखना चाहते थे। जैसा कि हमने पहले ही बताया, कर्ण और एकलव्य दोनों ही श्री कृष्ण के चेहरे भाई थे। कर्ण बुआ कुंती के पुत्र थे और एकलव्य उनके चाचा के पुत्र थे। इसके अलावा अगर कर्ण और एकलव्य में कोई बात समान है तो वह शायद ये बात है कि दोनों का ही अंत श्री कृष्ण के हाथों हुआ था। वैसे तो मूल महाभारत में कहीं भी एकलव्य की मृत्यु का कोई जिक्र नहीं है, किंतु कई विद्वान यह मानते हैं कि जरासंध के मथुरा पर किए सत्रहवें आक्रमण में एकलव्य जरासंध की सेना के सेनापति बने थे और उसी युद्ध में श्री कृष्ण के हाथों उनकी मृत्यु हुई थी। नंबर दो, भगदत्त, जिससे अर्जुन भी नहीं हरा पाया था। दोस्तों, महाभारत कुरुक्षेत्र युद्ध के बारहवें दिन जब दुर्योधन के कहने पर समसप्तक वीर योद्धा अर्जुन को युधिष्ठिर से दूर ले गए थे ताकि गुरु द्रोण युधिष्ठिर को बंदी बना सके, किंतु समसप्तक वीर योद्धा अर्जुन को ज्यादा समय तक नहीं रोक पाए थे। श्री कृष्णा ने अर्जुन की मदद की थी, जिससे अर्जुन समसप्तक वीरों का मंसूबा विफल करने और त्रिगर्त नरेश सुशर्मा का वध करने में कामयाब रहा थे। जब अर्जुन अपने रथ को श्री कृष्ण से कहकर युधिष्ठिर की ओर मोड़कर वापस लौट रहे थे, तब प्रयाग ज्योतिष नरेश भगदत्त ने उनका रास्ता रोक लिया। भगदत्त ने अर्जुन को युद्ध के लिए ललकारा और दोनों के बीच युद्ध शुरू हो गया। अर्जुन भगदत्त को किसी प्रकार का कोई नुकसान पहुंचाने में असमर्थ रहे। भगदत्त के पास अर्जुन के हर अस्त्र शस्त्र का प्रतिकार करने की क्षमता थी।
श्री कृष्ण जानते थे कि यदि अर्जुन जल्द ही युधिष्ठिर की सहायता के लिए नहीं पहुंचे तो गुरु द्रोण युधिष्ठिर को बंदी बना लेंगे, जिससे युद्ध तुरंत ही समाप्त हो जाएगा और अधर्म की विजय हो जाएगी। धर्म की रक्षा के लिए श्री कृष्ण भगदत्त से कहते हैं कि भगदत्त, क्या तुम्हारे पास सिर्फ मामूली अस्त्र शस्त्र ही हैं? यदि हाँ, तो जब अर्जुन अपने दिव्यास्त्र का प्रयोग करेंगे तब तुम उनको विफल कैसे करोगे? ये सुनकर भगदत्त को क्रोध आ जाता है और फिर भगदत्त अर्जुन पर अपना सबसे शक्तिशाली अस्त्र, जो उन्हें स्वयं भगवान विष्णु से वरदान स्वरूप प्राप्त हुआ था, जिसका नाम वैष्णव अस्त्र था, जो एक अजय अस्त्र था जिसका कोई प्रतिकार नहीं कर सकता था, उस अस्त्र को आह्वाहित करते हैं और अर्जुन पर निशाना लगाकर उनकी छाती की ओर चला देते हैं। अर्जुन इस अस्त्र का प्रतिकार करने की कोशिश करते हैं, किंतु अचानक श्री कृष्ण अर्जुन के समक्ष खड़े हो जाते हैं, जिससे वैष्णवास्त्र अर्जुन की छाती में न लगकर श्री कृष्ण की छाती में लग जाता है, किंतु श्री कृष्ण की छाती में लगते ही यह अस्त्र वैजयंती माला में बदल जाता है। ऐसा इसलिए क्योंकि श्री कृष्ण भगवान विष्णु के अवतार थे और भगदत्त को यह अस्त्र भगवान विष्णु से ही प्राप्त हुआ था। यह अस्त्र भगवान विष्णु का था जो भगदत्त को मिला था और उन्होंने इस अस्त्र को अर्जुन पर चलाया, किंतु अब यह अस्त्र श्री कृष्ण पास वापस लौट आया है क्योंकि श्री कृष्ण भगवान विष्णु के ही अवतार हैं। उनके इस अस्त्र का कोई निवारण किसी के पास नहीं है। श्री कृष्ण अर्जुन के साथ थे, इसलिए अर्जुन की जान उस दिन कुरुक्षेत्र युद्ध में भगदत्त के हाथों बच गई थी। हाँ, यह नंबर तीन, अश्वत्थामा, गुरु द्रोण का पुत्र, जिसे अर्जुन से प्रतिस्पर्धा थी। दोस्तों, कुरुक्षेत्र युद्ध के पंद्रहवें दिन गुरु द्रोण को छल से मारा गया था। ये घटना तो सबको पता ही होगी। तो ठीक इसके अगले दिन यानी कुरुक्षेत्र युद्ध के सोलहवें दिन अश्वत्थामा ने अपने पिता की मौत का बदला लेने के लिए एक भयंकर अस्त्र का आह्वान किया, जिसे स्वयं भगवान विष्णु के अवतार नारायण ने बनाया था, जिनके नाम पर इस अस्त्र का नाम नारायणास्त्र रखा गया है। अश्वत्थामा दुर्योधन की अनुमति लेकर इस अस्त्र को पांडव सेना पर चला देते हैं। यह अस्त्र एक बार में असंख्य अस्त्र शस्त्र को दुश्मन की सेना पर चलाता है। इस अस्त्र से अनेकों भाले, गधा, त्रिशूल, बाण, परसे और नाना प्रकार के अस्त्र शस्त्र एक ही साथ चारों दिशाओं में बिखरने लगते हैं। जब यह अस्त्र पांडवों की सेना का अंत कर रहा था तब पांडु पुत्र भीम ने इस अस्त्र का प्रतिकार करने की कोशिश की थी, किंतु उनके सभी प्रयास विफल साबित हुए थे। अश्वत्थामा का ये नारायण अस्त्र पांडवों की सेना का भयंकर संहार कर रहा था। अपनी सेना का संहार देखकर धर्मराज युधिष्ठिर श्री कृष्ण से नारायणास्त्र का प्रतिकार करने का उपाय पूछते हैं। श्री कृष्ण स्वयं ये कहते हैं कि नारायणास्त्र का कोई प्रतिकार नहीं कर सकता, किंतु यह अस्त्र केवल उन्हीं को नुकसान पहुंचाता है जो अपने मन में युद्ध की मंशा लिए होते हैं। अतः सैनिकों को आदेश दो कि अपने सभी अस्त्र शस्त्र, अपने अपने कवच सभी को त्याग दें और हाथ जोड़कर इस अस्त्र के सामने खड़े हो जाएं और अपने मन में युद्ध की कोई बात ही न लाएं। खुद श्री कृष्ण भी नारायणास्त्र के आगे हाथ जोड़कर खड़े हो जाते हैं, जिसे देखकर दुर्योधन उनका उपहास उड़ाते हैं। हालांकि भीम श्री कृष्ण की बात नहीं मानते और नारायणास्त्र का प्रतिकार करने की कोशिश करते रहते हैं, किंतु अत्यधिक घायल होने के बाद भीम भी श्री कृष्ण की बात मानकर हाथ जोड़कर नारायणास्त्र के आगे खड़े हो जाते हैं। धीरे धीरे नारायणास्त्र का प्रकोप कम होने लगता है और, और आखिर में खत्म हो जाता है।
है। इस अस्त्र ने अकेले ही पांडव सेना की एक अक्षौहिणी सेना को यमलोक पहुंचा दिया था। यह इतना शक्तिशाली अस्त्र था कि दुर्योधन ने अश्वत्थामा से इस अस्त्र को दोबारा चलाने को कहा था। अश्वत्थामा ने दुर्योधन को समझाया था कि यह अस्त्र केवल उन्हीं को नष्ट कर सकता है जो अपने मन में युद्ध की मंशा लेकर युद्ध लड़ रहे हो। चूंकि श्री कृष्ण को इस अस्त्र का प्रतिकार करने का उपाय पता है, इसलिए अश्वत्थामा नारायणास्त्र को दोबारा नहीं चला सकता। नंबर चार, कर्ण। महाभारत का वह योद्धा जिसने अर्जुन को कई बार हराया था। कि कर्ण का ब्रह्मास्त्र बहुत भयंकर और शक्तिशाली था। ये बात भी असत्य नहीं है कि कर्ण का ब्रह्मास्त्र बहुत ही अधिक भयंकर था। महाभारत में कर्ण ने ब्रह्मास्त्र को दो बार चलाया था। पहली बार पांडव सेना के एक बड़े सामूहिक आक्रमण का प्रतिकार करने में और दूसरी बार अर्जुन के ऊपर। हालांकि श्री कृष्ण ने रथ को दूसरी तरफ मोड़ दिया था, जिससे कर्ण का ब्रह्मास्त्र अर्जुन के रथ पर जाकर लग गया था। इससे बड़ी बात तो यह है कि अर्जुन ने कर्ण के ब्रह्मास्त्र का प्रतिकार करने के लिए इंद्रास्त्र भी चलाया था। अर्जुन का इंद्रास्त्र कर्ण के ब्रह्मास्त्र का प्रतिकार करने में पूर्ण रूप से समर्थ नहीं था। इंद्रास्त्र चलाने के बाद भी कर्ण के ब्रह्मास्त्र का अर्जुन के रथ पर बड़ा प्रभाव पड़ा था। अर्जुन और श्री कृष्ण दोनों ही इस प्रहार से घायल हो गए थे। यहाँ तक कि जब अर्जुन ने कर्ण के श्रापों की सहायता से उसका वध कर दिया था और वह युद्ध भूमि से विजयी होकर अपने शिविर को लौट रहे थे, तब श्री कृष्ण ने रथ रोककर अर्जुन को रथ से पहले उतरने को कहा था। अर्जुन ने श्री कृष्ण से पहले उतरने का कारण पूछा था, किंतु श्री कृष्ण ने कहा था कि पहले वह रथ से उतरे, उसके बाद श्री कृष्ण अर्जुन को पहले उतरने का कारण बता देंगे। यह बात सुनकर अर्जुन रथ से पहले उतर गए थे और उसके बाद श्री कृष्ण उतर गए थे। वायुदेव का रथ रक्षक वानर जब श्री कृष्ण के कहने पर रथ की ध्वजा से विस्थापित हो गया, तब पूरा रथ क्षण भर में भस्म होकर तिनकों में बिखर गया, जिसे देखकर अर्जुन अत्यंत भयभीत हो गए और उन्होंने श्री कृष्ण से रथ की ऐसी दुर्दशा होने का कारण पूछा। श्री कृष्ण ने बताया, अर्जुन तुम्हारा रथ तो पहले ही कर्ण के दिव्यास्त्र से नष्ट हो चुका था, वो तो तुम्हारे देवों के दिए हुए वरदान और मैं था जिसने इस रथ को किसी तरीके से जोड़े रखा था। इस दृश्य को देखकर अर्जुन समझ जाते हैं कि कर्ण की शक्ति उनसे कितनी अधिक थी और ये तो उनकी किस्मत है कि वह कर्ण के हाथों जीवित लौट आए हैं। इससे यह बात तो सिद्ध है कि कर्ण का ब्रह्मास्त्र बहुत शक्तिशाली और भयंकर था, जिसका प्रतिकार इंद्रास्त्र से भी नहीं किया जा सकता था। किंतु अगर आपको ऐसे ही वीडियोस देखना पसंद है तो आप हमारी इस वीडियो को लाइक कर सकते हैं। नीचे कमेंट में कमेंट करके बताएं कि आपको हमारा काम कैसा लगा। हम आपके कमेंट का रिप्लाई देने की पूरी कोशिश करेंगे। शेयर करें इस वीडियो को अपने उन दोस्तों और परिवार के लोगों के साथ जिन्हें ये बात पहले से नहीं पता थी। अगर आपको ऐसी ही वीडियोस देखना पसंद है तो आप हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब कर दें, क्योंकि हम आपके लिए ऐसी ही और वीडियोस को लाते रहेंगे। हम अगली वीडियो लेकर जल्द ही लौटेंगे। आखिर में हमारी इस वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद। हम आपसे जल्दी ही मिलेंगे।